बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चाइनीज़ कॉलर गला बनाना। खुले में बनाएंगे। अमूमन ऐसा होता है कि हमारा चाइनीज़ कॉलर गला घूम के आता है, यानी कि ऊपर से कॉलर की तरह आता है, मगर इस वीडियो में हम चाइनीज़ कॉलर गला बनाएंगे बट खुले में बनाएंगे, ऊपर से घुमा हुआ नहीं आएगा। मेरे पास एक ये लेस है जिसकी दोनों तरफ दबाव का मार्जिन है। ऐसी लेस होना बहुत ज़रूरी है। डिज़ाइन आप कोई भी ले सकते हैं बट इस तरह की लेस होनी चाहिए जिसकी दोनों तरफ सिलाई का मार्जिन होगा। ठीक है, मेरे पास है ये लेस और मैंने कट की है ये फैब्रिक पट्टियाँ जिसके नीचे मैंने ज़ीरो का बुकरम लगा लिया है, क्योंकि मेरे पास था तो मैंने लगा लिया, आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इन पट्टियों की चौड़ाई मैंने रखी है, फोल्ड की हुई 2 इंच है। अगर मैं इसको खोल के साइज़ करूँगी तो ये 4 इंच बनेगी। 4 इंच इसकी चौड़ाई मैंने कट करी है, फोल्ड में ये 2 इंच है और दोनों पट्टियां मैंने सेम साइज़ की कट की हैं। लंबाई मैं आपको इसकी बता देती हूँ, लंबाई मैंने 23 इंच रखी है। आप अपने गले के साइज़ के हिसाब से कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब लेस हमने फैब्रिक पट्टी के साइज़ की कट करनी है। आसान तरीका ये है। तो ये लेस मेरी फैब्रिक पट्टी जितनी थी मैं दोनों को कट कर दूँगी। अब हमने लगानी है बूट पाइपिंग और लेस को शो करना है। लेस का हमने सिर्फ ये सेंटर वाला पार्ट शो करना है। एक साइड पे हम बूट पाइपिंग देंगे और एक साइड को हम सिलाई में छुपा देंगे। तो पहले इसकी बूट पाइपिंग तैयार करेंगे। तो पहले इन दोनों खुले हुए साइड को सिलाई लगा के कवर कर देंगे। अब लेस के सीधे साइड पर इस फैब्रिक पट्टी को रखेंगे। जब इस लेस पे हम फाइनल सिलाई लगाएंगे तो हमारी बूट पाइपिंग खुद ब खुद ही निकल कर तैयार हो जाएगी। तो पाइपिंग वाली पट्टी और लेस वाली पट्टी हमारी हो गई है कंप्लीट। अब इसी तरह दूसरी पट्टी मैं तैयार करूंगी, फिर अपना गला रेडी करके इन पट्टियों को उसके बीच में सेट करेंगे और एक लुक देंगे चाइनीज़ कॉलर की। पट्टियों को मैंने प्रेस कर दिया है और वाटर शावर लगा के मैंने प्रेस किया है। इससे बहुत ही सफाई के साथ ये प्रेस हो गई हैं और बैक साइड से दोनों पार्ट के सिरे छुप गए हैं, यानी कि कपड़ा भी नहीं दिखाई दे रहा और लेस का ये जो लुक है ये भी हमें शो हो रहा है। अब हमने गला रेडी करने से पहले अपनी इन पट्टियों को साइज़ करना है।
साइज़ करने का तरीका ये है कि जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम नहीं लेंगे, हमने सिर्फ बूट पाइपिंग से साइज़ करना है। तो ये हमारा आ रहा है 1 इंच, यानी कि 1 इंच ये तैयार है और दोनों को मिला रहे हैं तो ये हो रहा है 2 इंच। अब इन पट्टियों को करना है साइड। अब इसको माइंड में रखते हुए अपने गले की कटिंग करनी है। तो गला बनाने के लिए मैंने लिया है बुकरम का पीस। मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई साइज़ करके बताऊंगी। मैंने इसकी चौड़ाई रखी है 4.5 इंच और इसकी लंबाई मैंने रखी है 19 इंच। तो पहला निशान हम इसका लगाएंगे 3.5 इंच पर, इसमें आधा इंच और एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा 4 इंच। पहला निशान हम इसका लगाएंगे 4 इंच पर। अब दूसरा निशान हम इसका लगाएंगे 8 इंच पर। तो 8 इंच वाले निशान को इस निशान से मिला के वी शेप देंगे। अब हमने जो पट्टी तैयार की थी उसकी चौड़ाई हमने रखी थी 1 इंच और हम बना रहे हैं आमने सामने का। तो एक बार आसानी के लिए फिर हम इस पट्टी को साइज़ कर लेंगे। हमारी पट्टी की चौड़ाई आ रही है तैयार 1 इंच और हमने जो ओवरलैप बनाना है यानी कि chinese collar आमने सामने वाला बनाना है, हमारी लैसें आपस में मिलेंगी, तो हमने इस पर निशान लगाना है 1 इंच पर, जितनी हमारी चौड़ी पट्टी थी। अगर आप आधा इंच पे निशान लगाओगे तो वो आपका तले ऊपर वाला बन जाएगा। अगर आप लोग सीखना चाहते हैं कि तले ऊपर वाला ओवरलैप कैसा होता है तो पिछली वीडियो में मैं मुकम्मल डिटेल के साथ आपको वो डिज़ाइन सिखा चुकी हूँ, आप उस पर जाकर सीख सकते हैं कि तले ऊपर वाला हम किस तरह बनाएंगे। ये है आमने सामने वाला, यानी कि दोनों जो लेसिस हैं, बूट पाइपिंग है, वो शो होंगी। तो मैंने इसकी चौड़ाई का निशान लगा लिया है। अब निशान लगाएंगे इसकी लंबाई का कि कितने इंच पे हमने अपनी लेस को उतारना है। तो मैं निशान लगा रही हूँ इसका 18 इंच पर। यहाँ से हमने इसको थोड़ा सा राउंड शेप देनी है, बहुत मामूली देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे। अब हमने इस गले को कट करना है। तो गला मैंने कट कर दिया है। अब इसको चिपकाएंगे अपनी शर्ट के ऊपर। तो गला मैंने चिपका लिया है और जो इसका एक्स्ट्रा बुकरम निकला था इसके बीच में से नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसी के ऊपर एक और गला बनाना सिखाऊंगी। हमारा जो बुकरम है वो वेस्ट नहीं करेंगे, इसी से हम एक गले का और डिज़ाइन तैयार करेंगे। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इंशाअल्लाह आने वाले फ्यूचर में आप लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी चीज़ें।
सिलाई के काम में बहुत सा मटेरियल ऐसा होता है जो हमारा वेस्ट नहीं होता, हम उसको बहुत ही अच्छे अंदाज में दोबारा से यूज़ कर सकते हैं। वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अपनी लेसिस, अपने बटन, अपना जो बुकरम एक्स्ट्रा होता है उसे हम किन किन जगहों पर किस किस अंदाज में यूज़ कर सकते हैं। अब लेस वाली पट्टी को कमीज़ के नीचे रखेंगे। अब गले को आपस में साइज़ करेंगे और बटन टेक पट्टी तैयार करके इनको आपस में अटैच करेंगे। तो अब बटन टेक पट्टी तैयार करेंगे, उसके ज़रिए हम आपस में इस पाइपिंग को अटैच करेंगे और ये हमारा ओवरलैप टक्कर पे कहलाएगा, यानी कि आमने सामने कहलाएगा, तले ऊपर नहीं होगा। तले ऊपर मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाया है, तले ऊपर इस तरह होगा और ये हमने बनाया है आप सबकी रिक्वेस्ट पे, कमेंट्स पे आमने सामने वाला। तो गले को आपस में अटैच करने से पहले एक बार साइज़ कर लेंगे। मैं इसका निशान लगा रही हूँ 8.5 इंच पर। आप अपने साइज़ के हिसाब से लगाएंगे, कम पहनते हैं तो कम लगाएंगे, ज़्यादा पहनते हैं तो ज़्यादा लगाएंगे। और अब इसके लिए मैंने तैयार की है बटन टेक पट्टी, जिसकी चौड़ाई मैंने रखी है 1 इंच और इसकी लंबाई मैंने रखी है 14 इंच। अब सिलाई हम लगाएंगे अपनी बूट पाइपिंग की इस वाली साइड पर, इसकी बिल्कुल करीब सिलाई नहीं लगाएंगे, यानी कि इसकी लप्पे सिलाई नहीं लगाएंगे। अगर हमारी सिलाई इसकी बिल्कुल किनारी पर आएगी तो ये बूट पाइपिंग नहीं कहलाएगी। अगर हमारी सिलाई इसकी एक आधा इंच छोड़ कर आएगी गैप पे तो ये हमारी बूट पाइपिंग कहलाएगी। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम सिलाई लगाने के चक्कर में बिल्कुल इसके करीब सिलाई लगा देते हैं तो वो बूट पाइपिंग नहीं कहलाएगी।
तो अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली डिज़ाइन हो गया है कंप्लीट और लुक है आपके सामने। ये है खुला ओवरलैप गला, यानी कि जो chinese collar गला हम बंद में बनाते हैं ये है खुला, और ये है आमने सामने वाला, ये है टक्कर के ऊपर। अगर आप लोग बंद वाला ओवरलैप बनाएंगे तो नीचे से इसकी जो कटिंग है सेम यही होगी, बस ऊपर से थोड़ा सा आपने इसको राउंड घुमाना है, बाकी कटिंग आपकी यही होगी, पट्टी बनाने का साइज़ यही होगा, एवरीथिंग सब चीज़ें यही होंगी, बट थोड़ा सा आपने ऊपर से चेंज करना है। अगर आप लोगों ने खुला गला पहनना है, जिस तरह मैंने आपके साथ शेयर किया है ये गला, तो आपकी इसकी मुकम्मल कटिंग और साइजिंग यही होगी। आपने मुझे बताना है तले ऊपर वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा था या ये वाला अच्छा लग रहा है। मैंने आपके साथ दोनों शेयर कर दी है, तले ऊपर वाला भी और टक्कर वाला भी। आप सबने इसे ज़रूर ट्राई करना है। मैंने इसके बीच में दी है बूट पाइपिंग। बूट पाइपिंग जिस चीज़ में ऐड हो उसमें मज़ीद बुटीक लुक आ जाता है, ये आप सबने याद रखना है। बूट पाइपिंग बहुत ज़्यादा बुटीक्स पे वायरल होती है, यानी कि जो बुटीक्स के हमारे ड्रेस होते हैं उनमें ज़्यादातर जो एडिशन होता है वो बूट पाइपिंग का होता है। इससे जो है एक जो किनारी इसकी बन जाती है। अगर आपने इसको हैवी ड्रेसेस में बनाना है तो आपने इसके बीच में महंगे वाले एक्सपेंसिव वाले बटन लगाने हैं, लटकन लगाने हैं। आप चाहें तो शीशे भी लगा सकते हैं, मैं किसी वीडियो में शेयर कर दूंगी, तो आपने मुझे बताना है। अच्छा, ये बनने में बहुत इजी है, यानी कि इसे कोई भी बना लेगा, प्रोफेशनल हो या जो नए सीखने वाले हों। ज़्यादातर जो मैं काम कर रही हूँ, मेरा जो पूरा फोकस होता है वो नए सीखने वालों पे होता है, बिगिनर्स पे होता है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि घर बैठे आप लोग अपने इसी काम से पैसे कमाएं, अपनी जो भी ज़रूरतें हैं वो पूरी करें, और अल्हम्दुलिल्लाह इससे अच्छा, इससे बेहतर कोई ज़राए नहीं हो सकता। तो मेरी पूरी कोशिश यही होती है, क्योंकि यकीन जाने घर बैठे इससे अच्छा प्लेटफॉर्म कोई हो ही नहीं सकता। मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि मैं ऑनेस्ट तरीके से आप सबको A to Z चीज़ें बताऊं, ताकि आप जब किसी बाहर का काम करें तो आप लोग कहीं भी उलझे नहीं, परेशान नहीं हो। मेरी कोशिश यही होती है कि घर बैठे आप अच्छे से अच्छा काम सीखें, ताकि आपको सेंटर जाना नहीं पड़े, वहाँ जाके आप मोटी मोटी बड़ी बड़ी फ़ीसें ना दें, क्योंकि मुझे पता है बहुत ज़्यादा फीसेस चल रही हैं, आप लोग अफोर्ड नहीं करते। कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ अल्हम्दुलिल्लाह अफोर्ड कर भी सकते हैं, जो लोग नहीं कर सकते वो आप सब ने मेरे चैनल पर आना है, मुझे सब्सक्राइब करना है। और मेरी हर वीडियो में बहुत डिटेल के साथ मैं काम शेयर करती हूँ। जो भी वीडियो आपने मेरी क्लिक करेंगे ना, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आपके लिए हेल्पफुल टिप्स ज़रूर मिलेंगी, क्योंकि मेरी कोशिश ही यही होती है। बस आपने सबने मेरे साथ कनेक्ट रहना है, इसी तरह मेरे काम को ध्यान से देखना है। आप सब लोग घर बैठे प्रोफेशनल लेवल के टेलर बन जाएंगे इंशाअल्लाह। तो ये है इसकी फ़ाइनल लुक आपके सामने है। मैं आपसे मिलूँगी नई वीडियो, नए डिज़ाइन, नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। हमेशा की तरह फिर वही सवाल पूछूंगी, मुझे कौन कहाँ से देख रहा है, कौन सी सिटी, कौन सी कंट्री और कौन से इलाके से देख रहा है। बहुत बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स करके बताते हैं कि आप ही हम पाकिस्तान से हैं, बाहर से हैं, इंडिया से हैं, ये आपके अपने शहर से हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। आप सब हमेशा खुश और आबाद रहें। मिलूँगी बहुत जल्द। अल्लाह हाफिज़। Thank you.